अब तक तो रहेंगे आप सब लोगों ने चो लोग एपलोड में चॉब करना चाहते हो या इंट्रेस्ट रखते हो लोग एक कॉमन चीज़े बहुत सुने होंगे वह है एनराई और इस रेलेटिट मुझे इक व क्या आपन किया जाता है तो यह सारे डीटेल्स जनने के लिए वीडियो को लास तक कि जिया कि तो वीडियो शुरू करने से पहले मैंस सबसे पहले जो मैं ख्लारिफिकेशन देना चाहते हैं इस तो फैसे Non Resident Indian that mean that Indian wouldn't stay out of India जिसको R pandemic और NRI कोई भी होता है जो इंडिया के बाहार job करता में कर देंब करता है या ako क्यborg स्टपिकर करने के लिए रखा नहीं जाता है ऊँसождम को नरर नहीं बहुतो But कि NRI account बनाने के लिए क्या क्या documents या eligibility criteria है तो दोस्तो NRI account बनाने के लिए आपके पास आपका photo ID proof एक resident proof and passport size photographs and आप चीज भी country में रहते हो चाहे वो job पे हो या student हो या business हो उस related आपको प्रूफ होना चाहे like आपके passport आपके वीजा जिस page में वीजा stamping है वीज का photocopy होना चाहिए साथी साथ आपका passport होना चाहिए और किसी किसी बैंक में अगर आप employee हो तो company की तरफ से employment later होना पड़ता है तो यह सारे minimum documents लेके आप NRI account open करवा सकते हो दोस्तों और NRI account के मामले में तो तुमें एक बताना चाहते हो कि NRI account भी दो तरह की होता है व तो यह ज्यादा complicated कुछ भी नहीं है NRI and NRO mostly same तरह का ही account है बस इसमें यह difference है अगर आप as a NRI कोई भी bank में जाके NRI account open करते हो तो आपको जो account मिलेगा उस account में आप बस foreign का जो currencies है वो ही deposit कर सकते हो NRO account अगर आप open करते हो तो आप इंडिया या पाकिस्तान या बंगलादिस चाहां पे भी आपकी country है उहां पे अगर आप लहते हो कभी कभी आपका वहां पे कोई source of income है तो आप उगे पैसा भी invest कर सकते हो और जिस भी foreign country में रहते हो उहां से भी पैसा deposit कर सकते हो तो इसमें यह dwell benefits है दोस्तो NRO account में कि आप अपने home country से भी पैसा deposit कर सकते हो अपने foreign country से भी पैसा deposit कर सकते हो and अब दोनों देशेट पैसा transaction भी कर सकते हो and NRE and NRO account में और एक difference है दोस्तो NRO account में आप किसी और एक को भी authorize कर सकते हो कि आप अपने country में कोई और आपका account को handle कर सकते हो like deposit, withdrawal इस तरह क्या जो भी transactions है किसी और को भी authorize कर सकते हो जो NRE account में आप नहीं कर सकते हो and NRE and NRO account में थोड़ सा taxes का भी difference है यह बाकी अगर आप bank पे जाते हो तो वो लोग आपको अच्छे से समझा देंगे and इसके बाद questions साथ है दोस्तो कि कौन सी bank में हम लोग as a NRI account open कर वा सकते हैं तो दोस्त bank, ICICI bank, standard chatter इस तरह कि कोई भी bank में या फिर SBI, HDFC, Bank of India, ES bank इस तरह कि कोई भी nationalized bank से आप NRI account open कर सकते हो अगर आप Indian नहीं हो तो आप अपनी country का जो banks है उस bank कोई भी branch में आप inquiry कर सकते हो NRI account related questions का जवाब आपको वहां से मिल जाएंगे और अगर आप Indians हो ता आप इस तरह क कोई भी nationalized bank में आप अपने account open कर वा सकते हो दोस्तों अब एक बात है दोस्तों यह जब आप भी देना ज़रू है कि NRI account क्या open करना mandatory है नहीं दोस्तों ऐसा कुछ भी mandatory नहीं है अगर आप NRI account open करते हो तो इसमें आपको कुछ benefits है जिसका benefits आप ले सकते हो और आपको international debit card आप आपको tax free account इस kind of जितना भी facilities है वो आपको मिलेंगे लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर आप abroad में रहते हो तो आपको mandatory है NRI account open करने के लिए लेकिन अगर आप NRI account open करते हो इसमें कुछ benefits है जो as NRI आप उसका मजा ले सकते हो तो दोस्तों अगर आप NRI हो और NRI account open करना चाहते हो इ NRI account का मजा लीजिए तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना यह बहुत चाल मिलते दूसरी कोई वीडियो में दूसरी कुछ information के साथ तब तक के लिए जाए हिंद